So back to my nostalgia days, जब मैं भी अपना फाउंडेशन का एग्जाम दे चुका था और मेरा इंटर का एग्जाम आने ही वाला था, तो मैं भी कुछ इसी तरह आप ही की पोजीशन में था। तीन चार महीने एग्जाम्स को रह गए थे, टेंशन हो रही थी कैसे प्लानिंग करें, कैसे चीज़ें प्लान आउट करें। But the good thing was कि मेरे पास मेरे एक सीनियर्स थे जिन्होंने मुझे काफ़ी अच्छे से गाइड किया, मुझे बताया कि कैसे मैं अच्छे से प्रिपरेशन कर सकता हूँ। My senior had secured an all India rank thirty three, his name is Sahibdeep Singh. तो उन्होंने मुझे बहुत अच्छा गाइड किया था उस टाइम पे। तो मेरा भी बस एक ही मिशन था यार कि अब जब मैं कुछ अच्छा करके दिखाऊंगा, मेरी भी ऑल इंडिया रैंक ट्वेंटी नाइन आ गई। नाउ इट्स माई मिशन कि मैं भी आपको गाइड करूं CA INTER में आपकी जो जर्नी है अगले चार महीने की, उसको आपको एक विजन दिखा दूं कि कैसे आपके अगले चार महीने दिखने वाले हैं, ताकि आज जब हम ग्यारह तारीख पे बैठे हैं, ग्यारह जनवरी, देखो ग्यारह वैसे ही एक लकी नंबर होता है, तो मैं कहता हूँ ग्यारह जनवरी that is the lucky day. आओ लकी डे पे अपनी शुरुआत करते हैं इस जर्नी की। और क्या पता चार महीने बाद जब आप एग्जाम दो और छह महीने बाद जब आपका रिजल्ट आए, आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके जा रहे हो कि मैंने ये वीडियो देखी थी, मैंने स्ट्रेटेजी फॉलो करी और आज भी मैं एक रैंक होल्डर हूँ, या मैंने अपने CA INTER के बोथ ग्रुप्स फर्स्ट अटेम्प्ट में या जो भी आपका अब एग्जामिनेशन है उसमें क्लियर कर लिया, तो मज़ा आ जाएगा। तो आओ शुरुआत करते हैं, मैं ज़्यादा आपका टाइम लूंगा नहीं, तो मैं आपको सीधा सीधा दिखा देता हूँ कि क्या बनाया मैंने आपके लिए। तो ये मैंने बड़ी मेहनत से अपने एक दोस्त है मेरे, जिनकी अभी ऑल इंडिया रैंक वन आई थी, अर्जुन नाम है उनका, तो अर्जुन के साथ मैंने मिलके ये Planner बनाया है। तो आज की जो डेट है, आज की डेट है ग्यारह जनवरी two thousand and twenty one, that I told you it's the lucky day. आज हम स्टार्ट करेंगे अपने CA INTER की बोथ ग्रुप्स की प्रिपरेशन। एंड मैं आपको एक बात बता दूं, बोथ ग्रुप्स फोर मंथ्स में पॉसिबल हैं, बट एक चीज आपको ये मान के चलनी पड़ेगी कि आपका सिर्फ एक ही टारगेट होना चाहिए। जैसे अर्जुन को मछली की आंख दिखती थी, आपको बस एक ही चीज दिखनी चाहिए, पढ़ाई पढ़ाई और पढ़ाई। पढ़ाई के अलावा आपने कुछ भी नहीं सोचना। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ग्रुप वन के अकाउंट से, जो सबसे इंटरेस्टिंग और मजेदार सब्जेक्ट मुझे लगता था, एंड I am sure आपको भी मजा आता होगा जर्नल एंट्रीज पास कर करके, और जब वो जर्नल एंट्रीज मैच हो जाती है तो उसको देख के मजा ही आ जाता होगा। तो वो चीज है, अकाउंट्स को आप स्टार्ट करोगे, और अकाउंट्स क्योंकि प्रैक्टिकल अकेले अकेले चलाना काफी ज्यादा अजीब हो सकता है, तो मैंने कहा साथ में आप लॉ भी कर लो। एंड अकाउंट्स और लॉ पूरा आपको कवर करने के लिए, पूरा रिवाइज करने के लिए, रिवाइज मतलब किस तरीके से, अकाउंट्स का आप एक एक क्वेश्चन लिख लिख के करोगे, लॉ का आप एक एक प्रोविजन रीड करोगे और सारे क्वेश्चन सॉल्व करोगे। तो इस तरह से आपने इसको करना है। मेन फोकस आठों सब्जेक्ट में आपका यही होना चाहिए कि आप स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चंस कवर करते जा रहे हो, या फिर अगर आपने जहां से कोचिंग ली है उनका जो क्वेश्चन बैंक है, अगर वो स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चंस कवर करते हैं तो आपने वो क्वेश्चन बैंक कवर करके चलना है। तो ये बात आपने बस याद रखनी है, ठीक है। तो अकाउंट्स और लॉ में आपको मैं फिफ्टीन डेज दे रहा हूँ, पंद्रह दिन I think more than enough है अगर आपने एक बार अकाउंट्स और लॉ पढ़ रखा है। मैं तो कहता हूं अगर आप शुरुआत भी कर रहे हो एक लेवल पे कि मतलब आपने एक बार देख रखा और आप फर्स्ट टाइम रिवीजन कर रहे हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, पंद्रह दिन में आप आराम से इन दोनों सब्जेक्ट्स को संभाल लोगे। Talking about costing and taxation, तो देखो कॉस्टिंग एंड टैक्सेशन दोनों को संभालने के लिए मेरे हिसाब से दोनों को सात सात दिन काफी है। टैक्सेशन में अगर मैं बात करूं, चार दिन डीटी, तीन दिन जीएसटी आराम से हो जाएगा। इसी तरह कॉस्टिंग की बात करूं तो सेवन डेज में आराम से हो जाएगा। तो टोटल हम देंगे thirty days for group one and target लेके चलेंगे, देखो नौ फरवरी तक हमारा ग्रुप वन कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ग्रुप वन कंप्लीट हो जाएगा। फिर अब बात करते हैं ग्रुप टू की। तो अब ग्रुप टू की बात करें तो अगेन हमारे पास चार सब्जेक्ट हैं। एडवांस अकाउंट्स और ऑडिट को हम साथ चला सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। जैसे अकाउंट्स और लॉ को साथ चलाया था, एडवांस अकाउंट्स और ऑडिट को भी हम साथ साथ चलाएंगे।
इन दोनों को हम कंप्लीट करेंगे अगेन पंद्रह दिन के अंदर अंदर। उसके बाद एफएम इको को करेंगे सात दिन के अंदर अंदर। अब मैं आपको एक बात बोलूंगा, एफएम इको ना ऐसे मत करना चार दिन एफएम और तीन दिन इको, इस तरह से मत करना। बेटर है कि एफएम पढ़ लो सुबह से शाम तक और शाम को फिर इको उठा लो, तो दोनों आपके बढ़िया सात दिन में अच्छे से कवर हो जाएंगे। अगर आपको लगता है कि यार नहीं मेरा ये एफएम इको पांच दिन में कवर हो सकता है, तो वो डेज बचा लो, बिकॉज ये डेज आप ही के काम आने वाले हैं। तो बेटर है कि जितनी जल्दी जल्दी चीजें कर पाओ आप कर सकते हो। ये जो मैंने डेज दिए हैं ये टेंटेटिव डेज है, I am just giving you an approach. अगर आपको लगता है कि नहीं आपका Planner आप किसी और तरीके से बनाना चाहते हो, आप वैसे भी बना सकते हो, but at least you will get a guidance कि आप अपना Planner कैसे बनाओ। Talking about E I S S M, कई बच्चों का इसमें थोड़ा हाथ तंग होता है, तो मैं बोलूंगा आठ दिन है, आठ दिन में आप प्राइमरी फोकस एस एम पे कर सकते हो कि एस एम आप अपना बहुत अच्छा चमका लो, चार पांच दिन लगा के एस एम अच्छे से चमका लो। बाकी मान लो E I S S E I S start कर देना। ई आई एस को स्टार्ट करने के बाद हो सकता है आपको टाइम लगे ई आई एस में, चिंता मत करना बस, ठीक है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। ई आई एस में अगर टाइम लगता भी है तो लगने दो, बट ये, ये नहीं होना चाहिए कि आठ दिन के बाद फिर आप ई आई एस को स्ट्रेच करे जा रहे हो। आप सिर्फ फिर ई आई एस नहीं पढ़ोगे, आप अपना ग्रुप वन का जो अकाउंट्स है उसकी आप second revision side by side start कर दोगे, ठीक है। तो ये आप मेरे को वादा करो E I S S M और E I S S M के साथ ना लाइटली मत लेना, बिकॉज क्या होगा ना, देखो मैं सिंपल सी बात बताता हूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से। ग्रुप टू अगर किसी बच्चे का रुकता है तो वो जनरली दो ही सब्जेक्ट की वजह से रुकता है, या तो ऑडिट या ई I S S M. तभी मैंने आपके लिए इंश्योर कराया कि ऑडिट को आप सफिशिएंट टाइम दो, मेरे हिसाब से पंद्रह दिन बहुत होते हैं, ठीक है, पंद्रह दिन से ज़्यादा कोई जरूरत नहीं ऑडिट को देने की, बट पंद्रह दिन आपने एकदम रिस्पेक्टफुली ऑडिट को देने हैं। ऐसी आठ दिन E I S S M को देने और जरूरत पड़े तो तीन चार दिन एक्स्ट्रा भी दे देना अपना सिलेबस कवर करने के लिए अच्छे से, ठीक है। उसके बाद आप अकाउंट्स की अपनी सेकंड रिवीजन स्टार्ट कर दोगे, लॉ की सेकंड रिवीजन स्टार्ट कर दोगे। फर्स्ट टाइम आपने पंद्रह दिन में किया था तो इस बार अब आपको आठ दिन में करके दिखाना पड़ेगा, बिकॉज फर्स्ट टाइम में आपको कई सारी चीजें नई नई तरीके से आप पढ़ रहे होगे तो टाइम लग रहा होगा चीजों के साथ। अब टाइम कम लगेगा तो मैं मानता हूं कि लर्निंग कर्व हमारा फिफ्टी परसेंट हो जाना चाहिए, तो फिफ्टी परसेंट कम टाइम लगेगा, ठीक है। सिमिलरली कॉस्टिंग और टैक्सेशन को भी आप चार चार दिन में करोगे तो ओवरऑल सिक्सटीन डेज में आपकी ग्रुप वन की सेकंड रिवीजन हो जाएगी और यहाँ पे डेट हो जाएगी पच्चीस मार्च के आसपास। तो होली वाला टाइम चल रहा होगा, मस्त होली होली खेलना, पार्टी वार्टी करना, पार्टी वार्टी ज़्यादा मत करना, बट हाँ होली होली खेल सकते हो थोड़ी बहुत, और इसी तरह पढ़ाई के साथ इंजॉयमेंट चलाते रहना। फिर उसके बाद आ जाती है ग्रुप टू की सेकंड रिवीजन, अगेन आठ दिन for advance accounts and audit, then F M eco और ई एस एस एम को हम चार चार दिन दे देंगे। क्या ये बातें आपको समझ आ रही है? हाँ सर ये समझ आ रही है। अब कई बच्चों के मन में सवाल होगा यार क्या करें, ये जो थ्योरी वाले चैप्टर्स हैं, जो थ्योरी वाले पेपर्स हैं, इनमें तो एमसीक्यूज भी आते हैं, तो एमसीक्यूज का क्या करें? तो मैं आपको एक बात बता देता हूं, बड़ी गर्व की बात है, हमारी CA कम्युनिटी में से किसी ने ये एक ऐप बनाई है जिसका नाम है Edgamz, ठीक है, नाम बड़ा मजेदार है और मैं सच्ची बोलता हूं आपको सुन के भी लग रहा होगा, Edgamz यानी एजुकेशनल गेम्स। आपने मान लो टैक्सेशन का कोई चैप्टर कर लिया, अब टैक्सेशन का चैप्टर करके आपको लग रहा है इसको मुझे कितना समझ आया है, तो आप आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस कर सकते हो, आप अपने कंपाइलर के क्वेश्चंस कर सकते हो, जो भी आपका क्वेश्चन बैंक है उसके क्वेश्चंस कर लो। अब मान लो आप कभी कभार खाली बैठे हो, ठीक है, सपोज मान लो शाम को आपका मन कर रहा है मेरा पढ़ने वढ़ने का कुछ मन नहीं कर रहा, तो आप उस टाइम पे क्या कर सकते हो, एड गेम्स पे जाओ। एड गेम्स पे आप मतलब उसी चैप्टर के जो आपने चैप्टर सपोज उस दिन पढ़ा है उस चैप्टर के ना आप अपने एमसीक्यूज वगैरह सॉल्व कर सकते हो। तो आपका क्या होगा ना, उसी टाइम पे आपकी लर्निंग्स इवेल्युएट हो जाएंगी, उसी टाइम पे आपको पता चल जाएगा यार कैसे मेरे को क्या पता हो सकता है कोई क्वेश्चन गलत हो जाए, तो ये पता चल जाएगा यार इस टॉपिक को मैं इंप्रूव कर सकता हूँ। दूसरा, अगर मान लो आपने वो टेस्ट में फुल में से फुल मार्क्स ले आए, मतलब एमसीक्यू टेस्ट था उसमें दस में से दस आ गए, तो कॉन्फिडेंस मिल जाएगा। कॉन्फिडेंस किसको अच्छा नहीं लगता। इसी तरह अब आपकी थर्ड रिवीजन की बारी आ जाएगी, तो नौ अप्रैल तक मान लो आपकी सेकंड रिवीजन भी हो गई, क्या बात है, मतलब इससे अच्छा कुछ हो सकता है क्योंकि दो दो रिवीजन आपकी नौ अप्रैल तक हो जाए। बट मेन क्या चीज करनी है, आपको पढ़ना है, ये Planner को अपने सामने रखना है और पढ़ते जाना है और कुछ नहीं करना। आपको बस एक ही चीज दिखनी चाहिए सामने, वो है CA INTER का एग्जाम और कुछ भी नहीं। अब थर्ड रिवीजन आप कैसे करोगे, लॉ के साथ स्टार्ट करोगे। सर अकाउंट्स कहाँ चला गया, क्वेश्चन आ रहा है मन में, अकाउंट्स कहाँ चला गया, तो अकाउंट्स ना ये रहा, ये रहा शैतान अकाउंट्स, इसको हम पांच दिन देंगे। यानी just before your exam start on let's say second of May आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं सेकंड ऑफ मे ट्वेंटी वन, तो उससे पहले जो पांच दिन है वो हम अकाउंट्स को देंगे, because accounts को पांच दिन देना तो बनता है बस, ठीक है। फिर आप ये सारे subjects law, costing, tax, advance accounts, audit, F M E को, ई I S S M, इनको आप इस तरह से कर सकते हो। ई I S S M को हमने ढाई की जगह तीन दिन दिए हैं, because as you understand theory में थोड़ी सी दिक्कत आती है, पर हो जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। सो आपके लिए मैं एक चीज़ और बता दूं आपको, what are some tips to achieve these targets, मतलब अगर आपको ये टारगेट्स अचीव करने तो आपको क्या चीज़ करनी चाहिए। मैं कुछ ऐसी बातें बताता हूँ जो मैं इंप्लीमेंट करता था। पहले तो जब भी आप सोने जा रहे हो ना, जिस भी दिन जिस भी रात आप सोने जा रहे हो, उस दिन अगले दिन का Planner बना के ही सोना, मतलब वरना सोना ही नहीं है। मतलब अगर आज मैं अभी सोने जा रहा हूं, मेरा अगले दिन का Plan मेरे हाथ में होना चाहिए, because अगले दिन का Plan अगर हाथ में होगा तो मुझे पता है अगले दिन में कितने सारे टॉपिक्स कवर करने हैं, फिर मैं टाइम पे अगले दिन पे उठ जाऊंगा और मैं सारे टॉपिक्स गोल्स अचीव करता चले जाऊंगा। दिक्कत कब आएगी गोल अचीव करने में, मैं बताता हूं दो केसेस में। या तो मैं इनएफिशिएंट हूंगा या फिर मेरे जो टारगेट्स हैं वो रियलिस्टिक ही नहीं है। मतलब मैंने बोल दिया कि मैं पांच चैप्टर करूंगा अकाउंट्स के, जबकि पांच हो ही नहीं सकते एक दिन में। मैं कहता हूं तीन हो सकते हैं या चार हो सकते हैं या दो हो सकते हैं या तीन हो सकते हैं। अगर मैंने पांच चैप्टर का टारगेट बना लिया, वो अचीव होगा नहीं और बेमतलब की डिमोटिवेशन हो जाएगी। सो बेटर है कि आप अपने आप को समझो, आपकी स्किल्स क्या है, आप सिलेबस को देखो, आप देखो कितना टाइम पीरियड है आपके पास वो सिलेबस कवर करने के लिए, एंड इक्वली उसको डिवाइड करो in the days that you have got. So set some realistic target, उनको अचीव करके मजा भी आएगा। एंड एक चीज और, drink lots of water. Sir ये क्या हेल्थ न्यूट्रिशन वाली बातें कर रहे हो, बट that is important. अगर मैं आज आपसे बात कर पा रहा हूँ, आप मुझे सुन पा रहे हो, ये इसी वजह से है तो कि हमारी बॉडी रन कर रही है। हमारी बॉडी का कैसे रन करती है, तीन चीज़ों पे रन करती है, एयर, वाटर एंड फूड, यही तीन चीज़ों पे रन करती है। एयर तो मिलती जा रही है, वो तो मैं आपको बोलूंगा नहीं सांस लेते रहो, तो सांस तो आप ले ही रहे हो।
मैं दो ही चीज़ें आपको बोल सकता हूँ, वाटर और फूड के बारे में। एंड ये ऐसी चीज़ें हैं ना, दीज आर वेरी ऑब्वियस। कहते हैं ना common sense is not so common. आज अब आजकल ठंड का टाइम चल रहा है, सर्दियां चल रही हैं, ठीक है, तो अब ठंड का महीना चल रहा है, सर ठंड का महीना नहीं जनवरी का महीना चल रहा है, तो मैं कह रहा हूँ मतलब वही ठंड का ही टाइम चल रहा है ना। तो मैं एक बात बोलूंगा, देखो अब इस टाइम पे क्या होगा, कई लोग कम पानी पियेंगे, कम पानी पीने से क्या होता है ना, बॉडी में हीटअप आ जाता है। अब हीटअप आ जाता है तो फिर नींद आने लगती है, आलस आने लगता है, तो उन सब चीज़ों को दूर भगाओ और पानी पीते जाओ, ठीक है। ड्रिंक लॉट्स ऑफ वाटर, इससे आपकी ना एनर्जी बनी रहेगी। And have some healthy food, energy foods खाओ, बाहर की चीज़ें मत खाओ, जितना बाहर का खाना अवॉइड कर सकते हो करो, बिकॉज हेल्थ को प्रायोरिटी पे रखना जरूरी है। एंड या only focus area should be study. आपके दिमाग में अभी और कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए पढ़ाई के अलावा। जो भी चीज़ आपको परेशान कर रही है, जो भी चीज़ आपको आपके गोल्स और टारगेट्स को अचीव करने से रोक रही है, उसको टाटा बाय बाय बोल दो, स्पेशली ये फोर्टीन फरवरी वाली दिक्कतों को, ठीक है। चलो, all the best to all of you, I hope all of you will achieve the target. अगर आप थोड़ा सा भी अपने बारे में सोचते हो तो कमेंट बॉक्स में जरा कमिटमेंट करके चले जाओ कि आने वाले चार महीने में मैं अपना बेस्ट दूंगा और जुलाई में CA Finals की प्रिपरेशन शुरू कर दूंगा। इस तरह का कमिटमेंट कर दो, फिर देखो क्या पॉजिटिव एनर्जी आती है और कैसे आप अपने सारे टारगेट्स अचीव करके CA फाइनल की तैयारी जल्दी शुरू कर दोगे। All the best to all of you, I am sure all of you will do well. अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो do subscribe the channel, like this video and all the best. Bye bye.